हाई अब्रिवान फर्स्ट फॉल गुड मॉर्णिंग तो विल्कम बैक तो माई यूटिफ चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लेक्स आप जमुन किश्मीर के बारे में व्रेंट्स मैं आपको बता दू, JKSSP के जितने भी एग्जामों होते हैं आपको कि लिक्स आप जेंड के ओपर को पुछे आते हैं और लिक्स आप जेंड के को आज हम ऍ라ुरो को हम डिटोब्ट करेंगे और कपी इम्पूर्टन वीडियो रहेगा इस वीडियो को आप स्टार्टीज लेकर रहें तक जुरूर देखिएगा अगर आप फर्स टाइम इस यूट्यूब चैनल पे विजड़ कर रहे हैं तो लाइक कीजिए इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को इस तनी भी लेक इस मिरकिज इस आपकी इसां करें है वीडियो, सबसे पहले हम बात करेंगे जहां पे लेक के बारे में कि आखिर का रूड़ होतीया है, देखिए लेक जो है एक बॉड़ी अवाटर हया जो कि surrounded होती है जैसे आप lake दिखते हुग कैसे होती है जैसे यह lake है जहां पर lake और जितनी भी lake जो है अगर बात करें लेक की तो जितनी border of body जो होती है वो surrounded होती है जैनि कि center में lake होगी ठीक है उसके बाद बात करें तो millions of lakes हैं in the world अगर बात करें there are found on every continent and in every kind of environment in mountains and deserts on plains and near sea shores ठीक है तो जहाँ पे simply आप यह जानके रखिए कि लेक जो है लेक क्या है एक body of water है जो कि surrounded होती है डेंट से यह आपकी एक definition आगी उसके बाद हम discussion करेंगे सबसे पहले और important लेक जहाँ पे कहीं बार जो question पूचे है बुलर लेक के बारे में मैं आपको बता दूँ लार्जेस फ्रेश वाटर लेक जो है इंडिया की वो है बुलर लेक सिर्फ इंडिया की नहीं पूरे एशिया की सबसे लार्जेस फ्रेश वाटर लेक है वो है बुलर लेक उसके बाद बात करेंगे बुलर लेक की 16 किलोमेटर लॉंग है और 9.6 किलोमेटर वाइड है इसके बाद बात करेंगे जे कहां पे लोकीटड है काफी बार एक्जाम में कोशन पूचा है था डिस्टर्क के अपर तो बांदीपुरा के अंदर आपको देखने को मिलेगी या मुगश्मीर के अंदर फिर बात करेंगे जहां पे जो लेक वेसन है यह फांड हुआ था टैक्टनरीक एक्टिविटी से और एंड इस फैड वाई जेलम रीवर तो जहां पे कोशन पूचे जाते हैं कि जो लेक है बुलर लेक है बुलर लेक का जो वाटर है कहां से आता है ठीक तो किस से आता है यह आता है यह आता ह बुलर लेक है या डर लेक है बहाँ पर आपको एक कोशन पूछे जाता आइलेंड के उपर तो बुलर लेक के अंदर कौन सा आइलेंड है तो बुलर लेक के अंदर आपको आइलेंड देखने को मिलेगा general length ठीक है general length जो island आपको border lake के अंदर देखने को मिलेगा और सबसे important जो exam में question पूछे थे रामसर साइट के अपर तो रामसर साइट इसको declared किया गया था रामसर साइट के अंदर जाती है border lake इसको declared किया गया था 23rd March 1990 में यह आपके लिए काफी important points है जहां पर कभी भी आपको लेक के अपर यह question नहीं पूछा जाएगा कि लेक कितनी lengthy है जै कितनी उसकी बीर्थ है लेक के अपर हमेशा आपको question इस तरीके से पूछा जाता है जहां तो जहां से largest fresh water lake यह important है जहां जहां आपको district के अपर कोशन पूछा था अगर जमोकिश्मिर की बात करें जहां किस जो लेक होती बढ़ी है वो किस की बज़ा से बढ़ी है टेकनोगी के activity से और lake इस लेक में जो water आता है वो कहां से आता है जह आपका और island के अपर कोशन और रामसर साइट के अपर कोशन कभी भी आपको लेंथ के अपर कोशन नहीं पूछा जागा लेंथ के अपर कोशन आपको हमेशा से river के अपर पूछा जाता है इसको बोला जाता है convention on betland और यह एक intergovernmental environmental treaty है जिसको establish किया गया था 1971 में देखिए 1971 में इसको establish किया गया था जुनस्को की दुबारा और 1971 में इसको establish किया गया था बट यह existence में आई 1975 में ठीक है तो काफी important रहेगा आपके लिए उसके साथ मैं आपको बता दू यह national action और international cooperation रिकार्डिक conservation of betland और by sustainable use of their resources यह का main motive रहता है रामसर साइट का ठीक है उसके बाद रामसर साइट की बात करें तो current में रामसर साइट कितनी है इंडिया में तो current में आपके बास अगर देखें तो 49 रामसर साइट है जमु कुश्मिर के अंदर आपको तीन रामसर साइट देखने को जे जहां पर मैंने लिखा लदाख लदाख के अंदर कितनी रामसर साइट है जे मुझे आप comment box में जूरूर बताईए का तो काफी important रहेगा आपके लिए रामसर साइट के बारे में जानना तर बात करेंगे जहां पर अगर next बात की जाए तो friends मैं आपको बताना चाहूंग जहां पर जहां पर मैं आपको बता दूँ जो हमारा रहेगा यह रहेगा हमारी डल लेग डल लेग जो है ब्यूटिफुल लेग है कहां पर नेयर सिर्नगर काफी important उसके साथ साथ अगर हम बात करें जो 8 km लॉंग है और 6.4 km यह वाइड है जैने बात करेंगे जहां पर यह काफी बार exam में कोशन पूशा गया है एक तो आपको बता पूशा था कि डल लेग है कहां पर एक कोशन पूशा था कि और किस नाम से जाना जाता है इसको ना जाना जाता है लेका फ्लावर लेका जबैली दा क्रोन आफ किश्मीर आज स्रेड नगर जबैल तो इस तरीके से क kal ale जैसे मैंने आपको बुर्टर लेक के बारे पर बताया आयलेंड के बारा में और जहांखें आयलेंड के बारे में बताना चाहूं कर जहां पर डल लेके अनृट आपको दो आइलेंड देखने ko मिलेंग एक कैसे रोपन नंक काफी important exam में कुशन पूशा क्या है मैं 30 च्सी आपको जही बोड़ रहा था कि आईलेंड की डिर्फोशन पूछ से आ रहे हैं सो सोलन लंक एंड रूपल लंक इसको और नाम से भी जाना रहे था दैडिस चार चिनार ठीक है देख सकते हैं दो आईलेंड आपको डल लेक के अंदर देखने को मिलेगा और एक सिंगल आईलें है बिल्कुल क्लोस तो अगंदर बन बात करेंगे जहां पर जे लेक जो है connected है famous डाल लेक से बाया चैनल कौन सा चैनल है जिसको बोलते है अमीर खान नहला विच पासे स्रो जे कहां से पास करता है गिलसर और खुशाल से पास करता ठीक है खुशाल सर उसके बाद जो लेक है जो हाईली डिटॉराइटेट कंडिशन है उसके बाद बात करेंगे जहां पर इन केस अफ फ्लडिंग एक्सेसी बाटर अफ डाल इस डाइवेटेड है जब फ्लड वगरा होते है तो एक्सेसी बाटर होता है डाल लेका जहां पर डाइवेटेड हो जाता है ठीक बात करेंगे जहां पर गड्सर लेक के बारे में गड्सर लेक जो आल्सो काल डाइज इसको वैली फ्लावर बोला जाता है इन प्रिक्चर स्क्राइब में एलपाइन हाई आल्टिटूड ओली ओलीगो ट्रॉफिक लेक गांतर बल डिस्टर्क्ट तो काफी बार एक्जाम में कोशन यही पूछाया था कि लेक को हमेशा आपको डिस्टर्क के आपको कोशन पूछाया था कि कौन से छोओं। देसमबर से लेकि एप्र तक फिर कूछ ओर इंपौर्टंट लेक्स के बारे में बात करेंगे गंगावल लेक के बरहा है। गंगावल जो लेक है, यह demo पूशन पूछा गया था exam में, गंगावल लेक के बर यह demo पूछा गया था तो इसको भूल लेक ओर लैक के हो़र मुख गंगा के नाम से, ठीक हैं, उसके बाद बात करेंगे यह वाद सुच्टवेटर है, तो exam में question पूछा जा सकता है इसके उपर भी यह home है बहुत सारी species का species of fish का इसमें आपको देखने को मिलेगी brown trout उसके बाद यह जो lake है इसको एक पवित्र lake बना गया Hinduism के लिए and one of the home of Lord Shiva ठीक है तो गंगावल lake के बारे माद सारी की सारी important information में आपको देने की गोश्चिश कर रहा हूँ कश्मीर जो कश्मीरी हिंदूस परफार्म करते है annual pilgrimage called हर्मुक गंगावल जात्रा तो देख यह भी काफी important रहेगा आपके लिए कश्मीरी हिंदूस जितने में है परफार्म करते है annual pilgrimage called इसको हर्मुक गंगावल जात्रा बोले रहता है और primary जो Outflow का रहता है रहता है दो देख द्रेंट डاتा है अंदर Πाइमरी Outflow की बात करें तो दो दर इंटीन इंटूद्री बर सूअफी important रहेग आपको इसको सबसे पहले important point की हर्मुख गंगा यह कहां पर situated है हर्मुख इन बांदीबू डिस्टिक उसके बाद यह बहुत सारी species जो है fishes की इसके लिए काफी ज़्यादा famous है इसमें सबसे आपकी first आगे brown trout और जो lake है यह काफी ज़्यादा considered की है the sacred in Hinduism और बनावदी home of Lord शिवा उसके बाद मैं बात करूं किश्मीरी हिंदू जो प्रफार्म करते है और प्राइमरी ओट फ्लोव इसका है नंदकोल lake जो की drain करते हैं बिच ड्रेन इंटू सिंदर रिवर नेक्स्ट बात करते हैं होकर सर लेक के बारे होकर सर जो है spread है 1375 hectares is a designated world century उसके बाद जैसे मैंने आपको बुलर लेक के बारे में बताया जे लेक जो है होकर सर लेक है जे भी एक रामसर साइड के अंदर आती है और इसको declared किया गया था रामसर साइड के अंदर अगर बात करें 8 नमंबर 2005 को रामसर साइड के अंदर इसको consider किया गया था फिर बात करेंगे जहां पर कोसर नाग कोसर नाग लेक के बारे में यह एक हाई maximum length जो है इसकी 3 km है उसके बाद maximum width जो है 0,9 km मैंने आपको length और width के जहां पर लिखा हुआ है मगर इतना important नहीं है मैंने आपको पूछा जहां पर बताया है कि length के उपर हमेशा से आपको rivers के अपर question पूछ रियाते है फिर बात करेंगे जहां पर मानसबल लेक के बारे में मानसबल लेक एक fresh water लेक है जो कहां पर located है साफा पूरा area अप गांदर वल डिस्टिक के अंदर ठीक है उसके बाद बात करेंगे जहां पर जो name है मानसबल इस set to be a derivative का किस से लिया गया है मानसरोबर से इसका नाम नेम जो है लिया गया है maximum length 5 km और maximum basis की 1 km है और जो मोगल गार्टन है जिसको वो लाइदा जहरू का बाग जिसको बिल्ट किया गया था नूर जहां के तवारा overlooks सा लेक मानसर लेक की बात करें तो मानसर लेक 62 km from the city of Jammu से है ठीक है located आपको देखने को मिलेगा ठीक है यहां पर लेक जो है located कहां से है 62 km from the city of Jammu उसके बाद बात करेंगे इस फ्रिंज बाइफ फॉरस्स कवर हिल्स एंड इस कवर्ड माइट 1.6 km नेंथ एंड हाफ ऑग माइट 0.8 80 km नेंथ उसके बाद सुरिंसर मानसर लेक जो है डेजिगनेटर किया गया इसको रामसर साइट के अंदर convention on 8 नमबर 2005 जैसे मैं आपको पताया इसको डेजिगनेट designation मिली है अंडर रामसर साइट जैसको डेकलेड किया गया था 8 नमबर 2005 को यह आप जितनी मैं आपको रामसर साइट करा रहा हूं जमकुष्मिर में तीन रामसर साइट है जैं इंपोर्टन आपके लिए बात करेंगे जहां पर ऑफिशल नेम इसको बोला जाता है सुरिंसर म पाड़ डाल लेक एंड इस कनेक्टेड टू इट बाया नेरो स्टेट फिर बात करेंगे इस आल्सों कुनेक्टेट दो खुशाल सार और गिलसर लेक बाया चैनल जिसको चैनल का क्या नाम है नला अमीर खन तूल्या लेक जे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँझे रिसेंट में यू और यूनिर एस्सिटेंट पर कोषन पूचा गया था तूल्या लेक के बारे जह सुरॉंटेड है तीन साइट से अगर बात करें मौंटेंज की और राइस करती है जह 48th 100 मीटर्स एंड डैट यूजरी कवर्ड विद स्नोग फिर बात करेंगे नेक्स्ट जह लोकेटड है मीडो डॉटेड विद पाइन फॉरेस्ट और यह लेक जो लाई करती है जह ग्रे फिर बात करेंगे हम शेशनाग लेक के बारे में शेशनाग लेक जो है लोकेटड है अनंतरंग डिस्ट के अंदर और बात करेंगे जह सुचुएटेड है ऑन ट्रैक लीडिंग तो अमनात केव अबोट 23 किलोमेटर फ्रॉम पहल गाम इसकी अगर लेंथ की बात करेंगे तो 1.1 किलोमेटर और मैक्समा बेट से इसकी है 0.7 किलोमेटर बात करेंगे हम सुरिंसर लेक के बारे में सुरिंसर जो है 42 किलोमेटर फ्रॉम जम्मू सिटी जो सुरॉंडेड है इसको जे कोशन पूछा गया था इसको क्या बोलाई था इसको ट्विन लेक के नाम से भी जाना याता है और मानसर इससे कितना दूर है 9 किलोमेटर के डिस्टेंस पे फिर बात करेंगे जहां पर सुरिंसर मानसर बाइलाइफ सेंचुरी जो है लुकेटड है इंदा मिड़े स्टाप बोथ लेक्स जे सुरिंसर मानसर अगर बाइलाइफ सेंचुरी के बारे में आता यह कहां भी लुकेटड है इंदा मिड़े स्टाप बोथ लेक्स फिर बात क करें गे ईबिषना सर लेख जो देखने को मिलेगी यह अन्दर के अंदर देखने को मिलेगी फृपक यहां पर सब्सर जहाँ पे नंदर सर लेक जो है इसको बुला जाथा ओवल शेफ लेक है और पाइन लेक जे कहां पे लोकिटेटर है पीर बंजार रेंज में कहां पे डिस्ट्रक रोजोरी के अंदर तो जितनी भी जे लेक्स फरेंट साज है हमने की काफी important आपके exam point अभी से सारी की sारी approximately हमने cover कर दी है तो लेक्स के उपर जैसे मैं आपको बता रहा हूं जहां पर लेक्स के उपर आपको कोशन पूछा जाता है पहले तो एक कौनशा जिस्ट्रक में है secondly अगर बात करें तो question फिर पूछा जाएगा आपको अगर कोई lake famous है जैसे आपकी border lake है किसके लिए famous है जैसे मैं आपको island के बारे में बताया island, island के अपर question पूछा जाएगा ठीक है अगर बात करें कुछ और famous की जहां पर जैसे मैं आपको तुर्णियन लेक के बारे में बता इस तरीके से कोशन पूचे जाएंगे आपको लेंथ के उपर कोशन नहीं पूचे जाएंगे आपको ठीक है उसकी लेंथ कितने उसकी बिर्थ कितने इस तरीके से कोशन नहीं पूचे जाएंगे और most important रहेगा आपका रामसर साइड के प्रकोशन पूचे जाते हैं रामसर साइड तीन रामसर साइड जो है जे आपको जाद रखनी है कौन कौन सी लेक रामसर साइड के अंदर थी जे आपको जे सारी की सारी चेज़े जो हैं इंपोर्टर रहेंगा आपके इस वीडियो को जैज़े से लाइक कीजिए शेर कियो और सबस्क्राइब कीजिए हमारी यूटीव चैनल को थैंक यू फ्रेंड्स गुडबाई टेक कियर